दोस्तों, मैंने इसका इस्तेमाल किया और मेरे नाखून इतनी तेजी से लंबे हुए कि मैं खुद देखकर हैरान रह गया। और अगर आप भी चाहते हैं अपने नाखून को बहुत ही तेजी से लंबा करना तो इस वीडियो को प्लीज अंत तक देख लेना सिर्फ एक बार। Thanks for watching. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे से YouTube channel nuskhatv पे। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं अपने नाखूनों का साइज बहुत ही तेजी से बढ़ाना तो आज के इस वीडियो को आप बिल्कुल अंत तक देखना है। ये बहुत ही छोटा वीडियो है, इसे हम ज्यादा लंबा नहीं बनाएंगे और आपको सीधा डायरेक्टली इस नुस्खे में बताएंगे कि कैसे आप अपने नाखूनों का साइज बहुत ही तेजी से बढ़ा सकते हैं। और दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को अंत तक देखते हैं और इस नुस्खे को समझ जाते हैं तो आपके नाखूनों का साइज बहुत ही तेजी से बढ़ने लगेगा। और दोस्तों, यहां हम कोई बाहरी चीजों का इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं, हम कुछ ऐसी चीजों का इस्तेमाल करेंगे जिसके इस्तेमाल से हमारे नाखून बहुत ही तेजी से लंबे होने लगेंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम गवाए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल nuskhatv को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बाजू के बेल आइकन पर क्लिक करके हमारी ऐसी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखिए। तो चलिए दोस्तों, डायरेक्टली बताते हैं आपको कौन कौन सी चीजों का इस्तेमाल करना होगा। यहाँ जो हम सबसे पहली चीज का इस्तेमाल करने जा रहे हैं वो है दोस्तों नींबू। दोस्तों, यहाँ हम लेमन का इस्तेमाल करने जा रहे हैं। आपको इसे कैसे इस्तेमाल में लेना है ये बताते हैं। सबसे पहले दोस्तों, आपको अपने नाखूनों पे कुछ इस तरीके से लगाना है। देखिए, आपको पहले से इस तरीके से कर लेना है इसे, जिससे इसका रस ऊपर आ जाए। देखिए, आपको कुछ इस तरीके से अपने नाखूनों पे इस्तेमाल करना है। देखिए, ये देखिए दोस्तों, कुछ इस तरीके से आपको अपने नाखूनों पे लगा लेना है। देखिए, आपको अपने नाखूनों पे इसे अच्छी तरीके से लगाना है। और दोस्तों, अपने नाखूनों पे लगाकर इसे आपको पाँच मिनट तक ऐसे ही रहने देना है। पाँच मिनट तक आप इसे रहने दीजिए, तब ये थोड़ा सा सूखने लगेगा। और जब ये सूख जाए दोस्तों, तो इसके ऊपर आपको इस्तेमाल करना होगा। अब जो दोस्तों यहाँ हम दूसरी चीज का इस्तेमाल करने जा रहे हैं वो है दोस्तों शहद। दोस्तों, यहाँ हमको शहद का इस्तेमाल करना है। आपको कुछ इतनी मात्रा में ले लेना है, यहाँ पर एक कटोरी में कुछ इतनी मात्रा में। और दोस्तों, आपको इसे अपने नाखूनों पे, जब ये सूख जाए नाखून, तो आपको कुछ इस तरीके से अपने नाखूनों पे ये लगा लेना है। क्या होता है दोस्तों, जो इसमें जो नींबू होता है दोस्तों, इसमें सिट्रिक एसिड पाया जाता है। और जो सिट्रिक एसिड होता है वो हमारे नाखूनों को बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर होता है। और शहद दोस्तों हमारे नाखूनों को मजबूत करने में बहुत ही ज़्यादा कारगर होता है। तो दोस्तों, आप लोग देखे होंगे बहुत लोग के नाखून बहुत कमज़ोर होते हैं, लंबे होने के साथ साथ अगर वो कहीं पर ऐसे रखा जाते हैं जोर से तो वो टूट जाते हैं। और दोस्तों, इस नुस्खे का अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपके नाखून बहुत ही तेज़ी से कड़क भी हो जाएंगे और साथ साथ दोस्तों आपके नाखून बहुत ही तेज़ी से लंबे होने लगेंगे। और दोस्तों, आपको ये शहद लगाने के बाद इसे 10 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है। आपको कुछ इस तरीके से रख लेना है और 10 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है। आप इसका इस्तेमाल कीजिए, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेगा। अगर आप अभी तक इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दे दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दे, साथ ही साथ हमारे YouTube channel nuskhatv को सब्सक्राइब करके बाजू के बेल आइकन पर क्लिक करके हमारी ऐसी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखें। और दोस्तों आपके नाखून बहुत ही तेजी से लंबे होने लगेंगे। आप इसका रोजाना इस्तेमाल कीजिए और कमेंट करके बताइएगा, इन फ्यूचर आप मुझे कमेंट कीजिएगा कि आपके नाखून कितनी तेजी से लंबे हुए और आपको इससे असर मिला या ना मिला। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे, साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू के बेल आइकन पर क्लिक कर दें। मिलता हूं आपसे इसी प्रकार के कोई नए नुस्खे टिप्स के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।